जिसूर के आई पिच विश्राम ग्रह में सिवसेना बाल ठाकरे पार्टी की एहम बैठक आयो जिन किया गया बैठक में मुख्यतिती के रूप में शिवसेना के राज्य परवक्ता ब्रिजलाल ने शिर्कत की कारेकर्म की अध्यक्षता जदस्वंत कटोच शिवसेना उपर राज्य पर मुख्त द्वारा की गई बाद में पतरकारों के साथ बातचीत के दोरान ब्रिजलाल ने कहा कि सिवसेना आगामी लोकसभा चुनाव में अपने बलबूते पर हिमाचल में चुनाव लड़ेगी। और ना ही उसने कभी इसमें दोगलापन दिखाया है। उन्होंने कहा कि पार्टी का मेन एजेंडा ही हिंदुत्व को लेकर चुनाव लड़ना है। उन्होंने कहा कि हिंदुों को आ रही समस्यां जो भी हो जैसे आजकल भरस्ताचार महंगाई जो प्रमुक हैं उनके साथ ही ह हिंदुत्व पर भी फोकस किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बाल ठाकरे ने जिस चीज के लिए इस पार्टी की स्तापना की थी उसी के लिए हिमाचल में भी वे चाहते हैं कि हिमाचल के युवा हिंदुत्व की भावना को लेकर या हिंदुों को आ रही समस्यां को लेकर चुनाव लड़े उन्होंने कहा कि आज कल आम लोगों में देखने में जो समस्यां मिल रही हैं उन सब पर भी हिमाचल शिवसेना हिमाचल में परवेश करेगी हिंदुत्व जो होगा सिवसेना का में मुद्दा होगा और सिवसेना हमेशा ही हिंदुों की रक्षा करती आई है उसमें ना तो उसने कभी दोगलापन दिखाया है और में जो होगा वो हिंदुत्व को लेके सिवसेना इस वार इलेक्षन में बिलकुल उसको भुकूब भी लड़ेगी और उसमें हिंदुों को आरे ही समस्या जो भी हैं या अधर भी जो जैसे की आजकल बरश्टाचार महंगाई और में जो फोकुस होगा वो हिंदुत्व को लेके हमारे माणियों हिंदुहितरश म्राच स्वरगी से बालसाह घात्रे ने जिस चीज के लिए इस पाल्टी की स्थापना की थी उसी के लिए हिमाचल में भी हम चाते हैं कि जो हिमाचल का युवा है वो हिंदुर्तुप की भावना को लेके या जो हिंदुनों को आ रही हैं समस्थे आएं जो आज आम लोगों में देखने में मिल रही हैं उनको लेके ही सिफसेना जो है वो हिमाचल में प्रेश कर रहे हैं शीवचेना अपने बलबुते पे चुनाव लड़ेगी, इससे पहले भी हिमाचल परदेश में शीवचेना ने विधान सबाते भी चुनाव लड़ेगी और लोग सबाते भी चुनाव लड़ेगी जो अपने बलबुते पे लड़े हैं हिमाचल परदेश में और आगामी जो